Hello everyone, जी हाँ, आपने जो वीडियो का टाइटल पढ़ा है वो 100% सच है कि हाँ, LIC के नाम पे मेरे साथ फ्रॉड करने की कोशिश की गई है। सो ये जो फ्रॉड है जो ये लोग LIC के नाम पे करते हैं, ये ऑलरेडी बहुत सारे लोगों के साथ हो चुका है या तो फिर आपके साथ भी इन फ्यूचर हो सकता है। सो मैंने सोचा कि क्यों ना इस पर एक वीडियो बना दिया जाए कि मेरे साथ जो हुआ है या तो फिर मेरा जो एक्सपीरियंस है क्यों ना आपके साथ शेयर किया जाए विद the proof. सो बिना किसी देरी के let's begin the video. तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ मैं आपसे क्लियर करना चाहता हूँ कि आज का जो वीडियो है वो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए, because आज नहीं तो कल ये चीज़ आपके पास आने ही वाली है। तो इससे अच्छा है कि पहले इस वीडियो को देखकर आप संभल जाओ ताकि आपका जो पैसा है वो कहीं गलत जगह पे इन्वेस्ट ना हो जाए और कहीं पे आपके पैसे फंस ना जाए। 12 नवंबर 2020 उस टाइम पे दोपहर के टाइम पे तकरीबन 1:30 बजे के आसपास मेरे पे एक टेक्स्ट मैसेज आता है। वो जो टेक्स्ट मैसेज था उसमें लिखा गया था special ₹1 crore LIC with ₹83,333 guaranteed monthly income option at 26 rupees per day only, check now on this link. मतलब कि उस मैसेज में लिखा गया था कि आपको डेली के 26 रुपीज, मतलब कि महीने के तकरीबन हुए 800 से 900 रुपया आपको इन्वेस्ट करने, जिसके सामने आपको 1 करोड़ का LIC मिलेगा एंड उसके साथ साथ 83,333 रुपीज़ की मंथली गारंटीड इनकम मिलेगी। एंड उसके बाद उन्होंने नीचे लिंक दिया था कि आप इस पर क्लिक कर दीजिए आगे प्रोसीजर करने के लिए। सो मैंने भी सोचा कि यार 800-900 रुपये में इतना सारा बेनिफिट दे रहे हैं, सो ये बात तो थोड़ी बहुत हजम नहीं हो रही। सो मैंने सोचा क्यों ना आगे इसमें प्रोसीजर किया जाए और देखा जाए कि क्या होता है, वो क्या प्रोवाइड करते हैं। सो मैंने उस लिंक पे क्लिक किया। आफ्टर that window open हुआ जिसमें जो वेबसाइट था उसका नाम था policyx.com। ओके, सो जैसे मैंने क्लिक किया वो वेबसाइट ओपन हो गई। आफ्टर that थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन मेरे से पूछी गई कि मेरा नाम क्या है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, मेरा ग्रेजुएशन मतलब कि मेरा एजुकेशन कितना है एंड आफ्टर that आपकी इनकम कितनी है, ये सारी चीज़ें वहाँ पे पूछी गई। एंड उसके बाद उन्होंने वो डॉक्यूमेंट को वहाँ पे सबमिट कर दिया। एंड एग्जैक्टली 15 मिनट के बाद मेरे पे वहाँ से कॉल आता है policyx.com से। अभी किस तरह से वो हमें बातों में गोल घुमाते हैं, किस तरह से वो LIC के नाम पे गलत चीज़ों में हमारा पैसा इन्वेस्ट कराते हैं, ये सारी चीज़ों को मैंने कर लिया है फ़ोन पर रिकॉर्ड। सो यहाँ पे मैं आपके साथ ये जो फ़ोन रिकॉर्डिंग है वो आपके साथ डिस्कस करूंगा एंड स्टेप बाय स्टेप किस तरह से वो हमारे साथ फ्रॉड करने की कोशिश करते हैं, ये सारी चीज़ मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। सो यहाँ पे मैं अभी जो फ़ोन रिकॉर्डिंग है वो चलाऊंगा, लेकिन मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा कि वो जो रिकॉर्डिंग है वो थोड़ा आपको भी पता होगा कि फ़ोन से रिकॉर्ड किया गया है, सो थोड़ा बहुत आपको ध्यान से वो सुनना पड़ेगा। So let's go.
हेलो सर जी बात कर रहे हैं।
हाँ, कौन?
हाँ, वेरी गुड आफ्टरनून, मैं दिनेश बात कर रहा हूँ सर, policyx.com से। Term insurance family protection के लिए आप सर्च कर रहे थे, राइट?
नहीं, फिर term insurance के लिए नहीं था वो, तो मेरे पे मैसेज आया कि पर डे 26 रुपीज है एंड एवरी मंथ 83,000 समथिंग की कोई होगी इनकम, LIC का था।
ओके, तो वो क्या है मैं बता देता हूँ आपको। वो ये है कि आपको 20-25 रुपीज पर डे, मतलब कि अगर आप पर डे उतना करेंगे तो ऑलमोस्ट वो मंथली आपको 600 या 700 रुपये का पड़ेगा, राइट? करेक्ट। आप मंथली इतना पे करेंगे और एक टाइम के बाद एक आपको लाइफ कवरेज मिलेगा।
हाँ।
ये पूरा कॉन्सेप्ट मैं बताता हूँ। एक टाइम तक, जैसे कि 70 साल, 80 साल, 85 साल, उतने टाइम तक एक लाइफ कवरेज मिलेगा, जिसमें आपको अगर आपके साथ कुछ मिजाज हो जाती है, मतलब कि अगर किसी भी वजह से डेथ हो जाती है, फैमिली को 50-60 लाख रुपए मिल जाएंगे, ठीक है, ताकि वो अपनी जो आने वाली लाइफ है अच्छे से सर्वाइव कर पाए।
हम्म हम्म
That's it.
हम्म।
ये पूरा कॉन्सेप्ट है
तो उसमें जो बताया गया था मंथली 83,000 का जो इनकम, उसका क्या फंड है?
सर। वो क्या है कि एक end of the policy, suppose कि आपने 70 साल तक लिया, राइट, और 70 साल के बाद मान लीजिए कि आपका tenure, I mean let's suppose कि खत्म हो जाता है, उसके बाद ये फिट फाइन है, तो आप वहां पे मनी बैक ऑप्शन होता है, वहां पे क्लिक करेंगे, तब जाके सारा अमाउंट जो है वो आपको सारा अमाउंट जितना भी आपने सबमिट किया होगा प्लस कंपनी बोनस, वो सारा रिटर्न मिल जाएगा।
हम्म।
ये पूरा कॉन्सेप्ट है
पर मैं आपको ऐसा बोल रहा हूँ कि मैसेज में था कि मंथली इनकम 83,000 होगा, उसका क्या है, मैं वो क्लियर करना चाहता हूँ।
सर। मैं वही क्लियर कर रहा हूँ कि जो आपका अमाउंट होगा वो ये डिपेंड करता है कि आपको अमाउंट पूरा इसका चाहिए या मंथली बेसिस पे चाहिए।
हाँ हाँ।
तो अगर आप मंथली बेसिस में सेलेक्ट करते हैं वहां पे, तो आपको हर महीने एक end of the policy monthly basis का अमाउंट मिलेगा। वो कॉन्सेप्ट है।
अच्छा।
लो बोलो, यहाँ पे जो मेरे पे टेक्स्ट मैसेज आया था कंपनी में से, वहाँ पे बताया गया था कि आपको मंथली इनकम मिलेगी ये प्लान में, गारंटीड वो भी। लेकिन यहाँ पे पता चल रहा है कि ये तो एक सिर्फ term insurance की एक स्कीम है। यहाँ पे मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ कि चलो मान लेते कि आप कोई भी ऐसा term insurance लेते हो जिसमें प्रीमियम पेइंग टर्म खत्म होने के बाद जितनी भी प्रीमियम अमाउंट है वो आपको वापस मिल जाती है, उसमें भी ऐसी एक भी life insurance में कंपनी नहीं है जो आपको मंथली इंस्टॉलमेंट पे वो पैसे वापस करती है। लेकिन यहाँ पे भाई साहब बोल रहे हैं कि आपकी अगर प्रीमियम पेइंग टर्म खत्म हो जाती है उसके बाद वो आपको मंथली इंस्टॉलमेंट में वो पैसे देंगे, जो जरा सर गलत बात है। सो इस तरह की फ्रॉड स्कीम से आपको बचना है।
ओके, तो अभी मुझे ये बताइए कि इसमें जो LIC mention किया गया है वो क्या है?
हाँ, मैं बताता हूँ सर। देखिए, कंसर्न क्या होता है कि ऐसा नहीं कि LIC ही ऐसा प्रोवाइड करती है, बहुत सारी कंपनियां हैं, ठीक है, LIC है, ICICI है, मैक्स है, HDFC है, कोटक है, PNB है, और बहुत सी कंपनीज है, ठीक है। तो उसमें क्या है कि सेम प्रोवाइड होता है, लेकिन बहुत से लोग क्या करते हैं कि सारी कंपनियों को कैलकुलेट करते हैं कि किसमें ज्यादा अच्छा बेनिफिट है, कौन आपको ज्यादा अच्छी सर्विस दे रहा है और कौन आपका अच्छे से मतलब फीचर अच्छे दे रहा है। तो ये सारा कंफ्यूजन है, ऐसा नहीं कि LIC ही देता है बस।
हम्म। ओके, तो अगर मुझे सेम चीज LIC में मिल जाएगी?
सर ऑफकोर्स मिल जाएगी, बट अगर आप मुझसे अगर देखिए लाइफ कवर आपने देखा होगा भारतीय जीवन बीमा LIC का चलता रहता है, ठीक है, HDFC का। आजकल तो जब तक कोविड आया है, आप इंस्टाग्राम खोल के बैठ जाओ, इंस्टाग्राम पे हर इंस्टाग्राम के दो स्टोरीज के बाद एक जरूर दिखेगा कि कुछ मैक्स का, HDFC का एक स्टोरी दिखता रहता है, LIC का, राइट, term insurance. ये वही कंसेप्ट है सर।
ओके
यहाँ पर जब मैंने उनसे पूछा कि क्या LIC में भी सेम बेनिफिट्स मिलेंगे, तब भाई साहब पूरी बातों को घुमाने लगे, मुझे बताने लगे कि भाई जैसे टीवी में इंस्टाग्राम पे आप एड्स देखते हो फ्रीक्वेंटली कि ICICI term insurance, HDFC term insurance, same वैसा ही है, मतलब कि पूरी बात को वो घुमाने लगे। एंड एंड में वो बोले कि हाँ आपको LIC में भी सेम बेनिफिट्स ही मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज़ अगेन क्लियर करना चाहता हूँ कि LIC में जितने भी term insurance options available है उसमें कहीं पर भी अगर आप प्रीमियम पेइंग टर्म खत्म कर ले तो उसके बाद आपको मंथली इंस्टॉलमेंट का तो बहुत दूर की बात है, आपका भरा हुआ पैसा भी आपको वापस नहीं मिलता। सो LIC के term insurance में अगर आपकी प्रीमियम पेइंग टर्म खत्म हो जाती है उसके बाद आपका सारा इन्वेस्ट किया हुआ पैसा वहां पे रह जाता है, आपको वापस एक भी पैसा नहीं मिलता। लेकिन यहाँ पे बोलते हैं कि भाई आपको LIC में भी सारे बेनिफिट्स ये मिलेंगे।
ओके एंड सारी कंपनी में मुझे प्रीमियम, अगर मैं मुझे कुछ नहीं होता है, अगर मैं जिंदा रहता हूँ तो आफ्टर that सारी अमाउंट मुझे मिल जाएगी, प्रीमियम अमाउंट।
हाँ करेक्ट, हमारा अमाउंट प्लस आपका जितना कंपनी बोनस है वो सारा आपको रिटर्न मिल जाएगा। That
okay, सो ये सारी चीज आप मुझे रिटर्न में मेल करके दे सकते हैं कि भाई हाँ ये सारी चीज।
sir
हाँ
मैं आपको रिटर्न में हर कंपनी का ब्राउचर सेंड कर देता हूँ।
जब ये सारी चीज़ें मैंने ऑनलाइन इन रिटर्न मांगी तो भाई साहब बोलते हैं कि मैं आपको ये सब रिटर्न में तो नहीं दे सकता, लेकिन मैं आपको सेल्स ब्रोचर दे दूंगा। लेकिन आपको भी पता है कि ये जो सेल्स ब्रोचर रहता है वो एक कंपनी का एक सेलिंग टूल रहता है, मतलब कि उसमें जो प्रोडक्ट्स रहते हैं उसकी सारी अच्छी बातें ही होती है, उसमें जो टर्म्स एंड कंडीशंस होती है जिसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जिस पर गौर करने की ज़रूरत होती है, वो कुछ भी उसमें मैंशन किया गया नहीं होता। एंड भाई साहब बोल रहे कि मैं आपको रिटर्न में नहीं दे सकता।
हाँ, अभी मुझे दो चीज पूछनी थी। एक चीज के आपने जो बोला कि पॉलिसी बॉन्ड आएगा आपकी ईमेल आईडी पे, ठीक है, सो वो जो पॉलिसी बॉन्ड होगा वो IRDA भेजेगा या फिर कोई रिस्पेक्टिव कंपनी भेजेगी?
करेक्ट, हाँ मैं आपको बताता हूँ। देखिए जब आप कोई भी प्रोफाइल जब आप लेते हो, ठीक है, मतलब कोई इंश्योरेंस लेते हो, तो हर प्रोफाइल का ना इवेल्युएट होता है, ठीक है, एक अंडरराइटिंग टीम होती है, ठीक है, कि वो आपके प्रोफाइल को जज करती है। पॉलिसी इशू जो होगी वो कंपनी की तरफ से होगी, लेकिन जो अंडरराइटिंग टीम है वो IRDA की टीम होती है जो जज करेगी आपको कि आपको देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए।
अच्छा, मतलब कोई कंपनी में अंडरराइटर टीम नहीं होती, अंडरराइटिंग टीम, वो IRDA की टीम होती है अलग से।
हाँ।
भाई साहब ने तो यहाँ पे हद ही कर दी। उनका ये बोलना है कि अंडर राइटिंग टीम जो होती है वो IRDA की होती है, जो कॉमन होती है सारी कंपनीज के बीच में। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैं क्लियर करना चाहूँगा कि हर एक कंपनी की सेपरेट अंडर राइटिंग टीम होती है। अगर आपको नहीं पता कि अंडर राइटिंग टीम क्या है तो उसका मतलब ये है कि अंडर राइटिंग टीम एक ऐसी टीम है जो डिसाइड करती है कि कोई पर्सन अगर पॉलिसी के लिए अप्लाई करता है तो वो उसके लिए एलिजिबल है या नहीं, मतलब कि उसके मेडिकल कंडीशन उसकी इनकम क्या है, वो सारी चीज़ों को देखने के बाद अंडरराइटिंग टीम डिसाइड करती है कि ये जो पर्सन है वो इस पॉलिसी के लिए एलिजिबल है या नहीं। सो वैसे ही हर एक कंपनी की सेपरेट अंडरराइटिंग टीम होती है जो डिसाइड करती है कि जो पर्सन पॉलिसी के लिए अप्लाई करता है वो एलिजिबल है या नहीं। सो इसमें ये चीज़ बिल्कुल भी गलत है कि IRDA की एक कॉमन अंडरराइटिंग टीम होती है जो सारी कंपनीज का हैंडल करती है।
अभी यहाँ पे बताया गया है हेलो कि
हाँ बोलिए सर।
with ₹83,333 guaranteed monthly income. ये गारंटीड वर्ड फिर आपने यूज क्यों किया?
सर देखिए सर, मैं आपको बताता हूँ सर, देखिए पहली बात तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट, पहली बात ये प्रमोशनल मैसेज होते हैं जो हर कंपनी की तरफ से जाते हैं, ठीक है, ताकि जैसे आप उस पर क्लिक करें तो सुन लीजिए।
बट आप ऐसे गलत मैसेज तो नहीं लिख सकते ना? हाँ बोले।
अच्छा, अब समझ में आया कि यहाँ पे जो LIC word है उसका कितना स्मार्टली यूज़ किया गया है। अगेन वो मैसेज को देखिए, यहाँ पे दिखाया हुआ है 1 करोड़ LIC। यहाँ पे LIC का मतलब life insurance corporation of India नहीं है, LIC का मतलब है लाइफ इंश्योरेंस कवर। जी हाँ, लेकिन यहाँ पे LIC को इस तरह से हाईलाइट किया गया है कि अगर कोई पर्सन वो मैसेज को देखता है तो सबसे पहले उनकी नज़र जाती है LIC पे। अच्छा, LIC का प्लान है तो भाई अच्छा ही होगा, एंड उस पर ट्रस्ट करके हम वो लिंक पे क्लिक कर देते हैं एंड आफ्टर that हमें जो नहीं चाहिए वो चीज़ हमें वो पकड़ा देते हैं। उसके बाद भाई साहब ये भी बोल रहे हैं कि ये तो एक प्रमोशनल मैसेज है, मतलब कि यहाँ पे जितना भी आपको दिखाया गया है वो गारंटीड नहीं है, सिर्फ आपको अट्रैक्ट करने के लिए आपको एक थोड़ी सी लालच दी जाती है और हम लोग वहाँ पे क्लिक करके आगे प्रोसीजर करके पॉलिसी परचेस कर लेते हैं एंड वहाँ पे उनका अच्छा खासा एक बोनस छूट जाता है। सो ये वो सारी चीज़ें जिससे हमें दूर रहना है। एंड अभी रुकिए, पिक्चर अभी ख़त्म नहीं हुआ, आइए देखते हैं कि भाई साहब और कितना गोल घुमाते हैं।
ICICI is the only company.
तो मैक्स लाइफ में मुझे दिखा रहा है 737 per month, ICICI 889 rupees per month, HDFC 786 per month.
Okay
यानी यहाँ पे कहीं पर भी LIC नहीं दिख रहा, उसका भी मुझे प्रीमियम चेक करना है।
correct sir, LIC उसके लिए आपको अलग वहां पे जाना पड़ेगा। अभी आप कहाँ पे policyx करते हो?
हाँ, मैं policyx.com पे ही हूँ अभी।
अच्छा, जीवन समृद्धि प्लान
लेकिन आपके वहाँ पे अवेलेबल क्यों नहीं? आप बोल रहे हो कि LIC है अवेलेबल, सो दिख क्यों नहीं रहा? मैं वही बोल रहा हूँ।
सर अभी सर PNB MetLife में 2 दिन पहले नहीं दिख रहा था, अभी PNB MetLife भी अवेलेबल हो गया है।
हाँ,
कुछ होगा सर, मतलब कि कुछ वर्क चल रहा होगा I think, वरना दिखता है इस पे सारी हमारा जो पोर्टल है वो कंपैरिजन पोर्टल है, हम कोई सीरियस नहीं है। हमने बस एग्जाम देके यहाँ पे मतलब एज ए एग्जाम देके हम बैठे हुए एडवाइस करने के लिए, हमारा कंपैरिजन पोर्टल ही होता है।
फ्रेंकली स्पीकिंग मुझे यहाँ पे LIC मिलेगा कि नहीं, that's it now. I don't want to waste my more time.
sir update हो जाएगा तो आप
हाँ,
सर अपडेट हो जाएगा एक दो दिन में, तो आप जरूर आ जाइएगा, नो प्रॉब्लम। मेरा तो सर कंसर्न इतना है, आपको इन्फॉर्मेशन देना, मैंने आपको ये बताया है।
that's it. सो आपके वहाँ पे LIC अभी पॉसिबल नहीं है ना?
सर आज अपडेट हो जाएगा एक दो दिन में, क्योंकि अभी देखिए कल ऑफ है, परसों ऑफ है,
ओके, सो टुडे जो देखिए, सो आज जो डेट है वो है 12 नवंबर, ठीक है।
करेक्ट।
सो मैं कब तक देखूं?
क्योंकि सर कल ऑफ है, परसों ऑफ है, संडे को ऑफ है, 3 दिन तो बैक टू बैक ऑफ है, तो दिवाली का इशू आपको पता है। तो आप संडे के बाद अगर आप करें तो शायद मे बी बेटर रहेगा।
बेटर रहेगा संडे के बाद।
हाँ जी, हाँ जी,
सो मैं काम करूँ 15 या 16 तारीख के आसपास देखूँ।
Sure sure, no problem.
वो जो पर्सन थे वो कंटिन्यूसली मुझे बोल रहे थे कि आपको हमारे पोर्टल पर से LIC की भी पॉलिसी मिलेगी, आप यहाँ से भी LIC का term insurance परचेस कर सकते हो जिसमें आपको ये सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। लेकिन मैं कंटिन्यूसली उनकी policyx.com को सर्व कर रहा था, कहीं पर भी LIC का नामो निशान नहीं था और वो बोलते ही जा रहे थे कि सर हमारे पे अवेलेबल, हमारे यहाँ पे अवेलेबल है। लेकिन जब उनको भी पता चला कि जी हाँ एक्चुअल में LIC available नहीं है उनके पोर्टल पे, फिर वो बोलने लगे कि शायद हमारी सिस्टम एरर होगी हमारे यहाँ से, एक दो दिन के बाद आपको वो सिस्टम हमारी एक्यूरेट हो जाएगी, वो अपडेट हो जाएगी, उसके बाद आपको LIC का नाम दिखेगा, यहाँ पे आप प्रीमियम भी कैलकुलेट कर पाओगे। सो एक दो दिन के बाद वो अवेलेबल हो जाएगा। सो वो चीज़ थी 12 नवंबर की, आज हुए 17 नवंबर। सो let's check कि क्या वो चीज़ सच में अवेलेबल हुई है कि नहीं आई। लेकिन लैपटॉप पर जाने से पहले एक चीज़ मैं यहाँ पे अगेन क्लियर करना चाहूँगा कि LIC की चाहे कोई भी पॉलिसी हो, वो LIC की ऑफिशियल वेबसाइट के अलावा दुनिया के किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल नहीं है। फिर भी ये भाई साहब कंटिन्यूसली बोल रहे थे आपको यहाँ पे मिल जाएगा। सो अभी आइए देख ही लेते कि उनकी बात में कितनी सच्चाई है। सो फ्रेंड्स, जैसे वो policyx.com के जो कस्टमर एग्जीक्यूटिव थे उन्होंने बताया था कि एक दो दिन के अंदर LIC update हो जाएगा। सो हमारी बात हुई थी 12 नवंबर, 12 नवंबर को, तब उन्होंने बोला था कि 15 नवंबर तक वो अपडेट हो जाएगा। सो आज की डेट है 17 नवंबर, ठीक है। सो let's see कि अभी तक वो policyx पे अवेलेबल है कि नहीं। ओके, सो ये है policyx.com। Okay, सो हम यहाँ पे जाएंगे बाय now में, आफ्टर that यहाँ पे टर्म प्लान्स में। सो यहाँ पे हर एक कंपनी का term plan अवेलेबल है, लेकिन कहीं पर भी LIC का अवेलेबल ही नहीं है। यहाँ पे ख़त्म हो गया लिस्ट। सो यहाँ पे कोई अवेलेबल नहीं है। सो यहाँ पे अभी तक भी LIC का कोई नामो निशान नहीं है, ना तो यहाँ पे LIC का कोई प्रीमियम चार्ट अवेलेबल है, कुछ भी नहीं है। और वो बता रहे थे कि आपको LIC का भी हमारे यहाँ पे मिलेगा। अभी एक अलग तरह से हम इसको सर्च करते हैं, LIC term insurance policy X. Okay, so यहाँ पे policyx.com पे यहाँ पे LIC का दिख रहा है। Let's see. Okay, सो यहाँ पे इंफॉर्मेशन मांग रहे हैं, सो मैं यहाँ पे मेरी इंफॉर्मेशन फिलअप कर देता हूँ।
देखते हैं कि ये इंफॉर्मेशन फिलअप करने के बाद क्या वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पे शो करते हैं कि नहीं करते हैं। सो आपके सामने मैं सारी चीज़ें फिलअप कर रहा हूँ यहाँ पे। Okay, continue. सो यहाँ पे अगेन मेरी इनकम, यहाँ पे मैं रैंडमली कोई भी इनकम यहाँ पे मेंशन कर दे रहा हूँ। यहाँ पे मैं मेरी सिटी मेंशन कर रहा हूँ। Okay, and then proceed. Okay, so अभी लोड हो रहा है। Let's see, I hope कि अभी LIC दिखेगा। ओके, यहाँ पे पूछ रहे हैं मेरा education, occupation type. Okay, update. अभी I hope LIC अभी तो दिखनी चाहिए यहाँ पे। लोडिंग। ओके, सो स्टार्टिंग में दिखाया LIC का, जब हमने इंफॉर्मेशन फिलअप किया then again दूसरी कंपनीज आ गई, मतलब कि यहाँ से LIC again हटा दिया। That means कि ये जो कंपनी है या तो फिर ये जो लोग हैं वो हमें LIC के नाम पे एक तो अट्रैक्ट करते हैं और उसके बाद हम उनके पेज पे जाते हैं तो LIC का छोड़ के सारी स्कीम्स हमें यहाँ पे वो दिखाते हैं।
तो friends that's it from my side. एक मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ कहीं पर भी सस्ता समझकर कहीं लालच में आकर किसी गलत जगह पे इन्वेस्ट मत कर देना। और इस तरह के अगर आप पे मैसेज आते हैं, टेक्स्ट मैसेज जिसके इतने पैसे भरे और आपको इतना LIC मिलेगा, या तो फिर किसी भी कंपनी का अगर इस तरह से मैसेज आता है तो प्लीज़ उस पर ट्रस्ट मत करना, because at the end आपके मेहनत के पैसे हैं, आप ही गवा बैठोगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपको आज का जो वीडियो है वो पसंद आया तो प्लीज़ इसको कीजिएगा लाइक एंड हो सके उतना आपको शेयर करना है ताकि आपकी वजह से किसी और के भी पैसे बचेंगे। सो प्लीज़ इसको हो सके उतना आपको शेयर करना है। एंड फ्रेंड्स, अगर आपको इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पसंद है तो प्लीज़ मेरी चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब एंड साथ में वो बेल आइकॉन को दबाएगा ताकि जब भी मैं इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहूँगा तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, stay healthy and stay wealthy.